Good morning students students मैं मिसिज रेखा शर्मा। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड की पाठ्य पुस्तक अविरल का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका शीर्षक है सोहना। सो क्या शीर्षक है इसका? सोहना। ये एक बच्चे का नाम है और इस पाठ में यह पाठ मानवाधिकार से संबंधित है और इसमें बच्चों की शिक्षा पाने के अधिकार को छोटू नामक एक बालक की कहानी के द्वारा प्रस्तुत किया गया है, समझाया गया है। और इसमें यह भी संकेत दिया गया है कि बच्चों से कठिन परिश्रम वाले काम जो है नहीं करवाने चाहिए। तो चलिए करते हैं स्टार्ट चैप्टर की रीडिंग। तो हर वर्ड पे आपकी फिंगर होनी चाहिए और हर लाइन का अर्थ समझते जाएँगे। तो क्या है कहानी? छोटू सड़क के, के सड़क से छोटू सड़क से जा रहे स्कूली बच्चों को देख रहा था। मतलब कुछ बच्चे स्कूल जा रहे थे और छोटू सड़क में जाते हुए उन बच्चों को देख रहा था। रोज सुबह जब बच्चे कंधे पर बस्ता टांगे हँसते बोलते अपने अपने विद्यालय को जाते हैं तो छोटू का दिल बैठ सा जाता है। मतलब बच्चों को स्कूल जाते हुए देखकर छोटू उदास हो जाता है। दिल बैठ जाना, उदास हो जाना, ये मुहावरे का अर्थ है। उसे अपना घर, माता पिता, भाई बहन और अपना स्कूल याद आने लगता है। मतलब बच्चों को जब वो स्कूल जाते हुए देखता तो उसे भी अपना घर, अपने माता पिता, अपने भाई बहन और अपना स्कूल याद आने लगता। वह भी ऐसे ही बस्ता लेकर स्कूल जाता था, परंतु अब तो यह सब सपना हो गया। मतलब अब तो केवल सपना ही रहेगा था उसका स्कूल जाने का, क्योंकि उसने स्कूल जाना छोड़ दिया था। तभी ढाबे तभी ढाबे के मालिक की कड़कदार आवाज़ सुनाई दी। कड़कदार मतलब बहुत तेज गुस्से से भरी आवाज़। उसने क्या कहा? ए छोटू, कहाँ मर गया? बर्तन क्या तेरा बाप आकर धोएगा? तो ढाबे के मालिक ने क्या कहा कि छोटू तू कहाँ मर गया और ये जो बर्तन है क्या वो तेरा बाप धोएगा? छोटू ने मेज पर पड़े जूठे बर्तन उठाए और नल के नीचे ले जाकर उन्हें धोने लगा। आज का यह छोटू दो महीने पहले छोटू नहीं था। मतलब जिसका नाम आज छोटू है, ये पहले दो महीने पहले छोटू नहीं था, तब तो उसका नाम सोहना था। तब उस छोटू का नाम क्या था? सोहना था। उस समय वह अपने घर परिवार के साथ नदी किनारे के एक गांव में रहता था। तो सोहना जो था अपने पूरे परिवार के साथ एक नदी के किनारे एक गांव में, एक नदी के किनारे एक गांव था, वहाँ रहता था। घर में माता पिता, दादा दादी और छोटी बहन थे। वह पांचवी कक्षा में पढ़ता था। मतलब उसका परिवार जो था, परिवार में कौन कौन थे? उसके मम्मी पापा थे, दादी दादा थे, बहन थी, ये सारे सदस्य उसके परिवार में थे और वे मिलकर एक गांव में रहते थे।
गाँव के बच्चों के साथ ही वह स्कूल जाता। शाम को अमराई में दूसरे बच्चों के साथ लुका छिपी, कबड्डी, गुल्ली डंडा आदि खेल खेलता। तो गाँव के बच्चों के साथ वह भी स्कूल जाता था और शाम को अमराई क्या होता है, आम के पेड़ होते हैं जहाँ पे आमों का बाग, तो वहाँ पे बच्चों के साथ लुका छिपी खेलता, कभी कबड्डी खेलता, कभी गुल्ली डंडा आदि खेल खेलता था। नेक्स्ट, घर पर दौरी गाय के बछड़े को सहलाता। सुबह शाम घर के छोटे छोटे मोटे कामों में हाथ बंटाता। उसे प्यार से सोना कहती थी, उसकी माँ जो थी उसे प्यार से सोना कहती थी। अपने पास बिठाकर दूध रोटी खिलाती। एक दिन स्कूल में उसकी किताब खो गई। एक दिन क्या हुआ कि उसकी किताब जो थी वो स्कूल में गुम हो गई। पढ़ाई के समय गुरुजी ने किताब न होने पर उसे एक थप्पड़ लगा दिया। अब किताब नहीं थी तो उसके टीचर को, अध्यापक को क्रोध आ गया और उन्होंने उसको एक थप्पड़ लगा दिया। सोहना के बाल मन को चोट लगी, मतलब बाल मतलब छोटा बच्चा था ना, इसलिए उसके मन को ठेस लगी, चोट लगी। शाम को घर आकर उसने पिताजी को बताया तो वह भी डांटने लगे। जब उसने अपने पिता को बताया कि मुझे आज अध्यापक ने मारा, तो उसके पिताजी ने भी उसको डांट लगा दी कि अपनी चीज़ें जो है ठीक से संभाल कर नहीं रखता है। बस यहीं से वह सारी भूल शुरू हुई गई। उसके मन में बैठ गया कि अब वह स्कूल में नहीं पढ़ेगा। मतलब उसको इतना गुस्सा आया कि उसने निश्चय कर लिया, <clears throat> ये बात उसके मन में बैठ गई कि अब मैं स्कूल नहीं जाऊंगा पढ़ने के लिए, घर पर भी नहीं रहेगा क्योंकि सब उसे ही डांटते हैं। उसको लगा कि सब मुझे ही डांटते हैं, मुझे कोई भी प्यार नहीं करता। एक क्षण को भी उसके दिमाग में नहीं आया कि ये लोग जो हैं उसकी भलाई के लिए ही तो डांटते हैं, लेकिन प्यार भी तो उतना ही करते हैं। यह सब सोचने की उसे अकल ही कहाँ थी। मतलब उसने एक बार भी नहीं सोचा कि सब टीचर हैं या माता पिता उसको क्यों डांट रहे हैं, सब उसकी भलाई के लिए उसको डांट रहे हैं। लेकिन वो बच्चा था इसलिए उसमें इतनी अकल नहीं थी, इतनी समझ नहीं थी कि वो इस बात को सोचे। केवल क्रोध के कारण उसने गलत फैसला ले लिया। उसने क्या सोचा, रात को ही वह चुपचाप उठा और घर से भाग गया। तो उसने क्रोध के कारण क्या निश्चय लिया कि उसने घर छोड़ दिया और चुपचाप घर से भाग गया। कैसे कैसे वह कहाँ कहाँ पहुँचा, किस तरह छुप छुप कर इस शहर में आया और आखिर इस ढाबे में बर्तन धोने का काम करने लगा। और घर से जब वो चुप चुपचाप निकल आया, भाग आया, तो जैसे तैसे करके वह इधर उधर भटकता हुआ उस शहर में पहुंचा और वहाँ पे आकर एक ढाबे में, एक होटल में बर्तन धोने का काम करने लगा। ढाबे वाले की गालियाँ, मारपीट सहता रहा। घर लौटने का उसका बहुत मन करता, परंतु लज्जा के कारण पाँव ही नहीं उठते। वह ढाबे में काम करता तो ढाबे के मालिक से रोज गालियाँ खाता, उसकी मारपीट सहता, उसका तब गुस्से में आकर उसका वापस घर लौटने का मन करता, लेकिन शर्म के कारण उसके पाँव नहीं उठ रहे थे, मतलब वो घर जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। उसके माता पिता उसके बिना कितना परेशान होंगे, कहाँ कहाँ उसे नहीं खोजा होगा, पर वह घर कैसे जाए। यहाँ तो सुबह चार बजे से रात को ग्यारह बजे तक काम ही काम। उसके माता पिता ने उसको इतना ढूंढा होगा, कितने परेशान हुए होंगे, यह उसने बिल्कुल भी नहीं सोचा। और यहाँ ढाबे में वह सुबह चार बजे उठता और रात के ग्यारह बजे तक काम ही काम करता रहता। ढाबे का मालिक उसे आधे घंटे भी खेलने के लिए नहीं छोड़ता था। जब दूसरे लड़के बाहर खेलते हैं तो उसका मन उसके वश में नहीं रहता, मतलब जब वो दूसरे बच्चों को खेलते हुए देखता तो उसका मन वश में नहीं रहता और वह भी उनके साथ खेलने के लिए लालायित हो जाता। कहीं हाथ से कोई प्याला छूट गया तो बस मालिक की लात और घुसे। मतलब जब उसका मन उसके वश में नहीं रहता, वह भी उनके साथ खेलने में उसका मन जो था वो खो जाता, तो वह अपनी सुध बुध खो देता, तो हाथ से उसके कभी उसके कोई कप होती, कोई प्लेट होती या प्याला आता तो हाथ से छूट जाता और छूटने से वो टूट जाता, तो मालिक उसको पीटता, उसकी बहुत पिटाई करता, उसको लात से मारता और घूंसे मारता। रात को सात बजे से ही उसे नींद आने लगती है, क्योंकि वो सुबह तीन बजे उठता था, इसलिए सात बजते ही उसको नींद आने लगती है। पर आराम कहाँ, नींद में ही वह मेजें साफ करता, क्योंकि छोटा बच्चा था इसलिए उसकी नींद ही नहीं पूरी होती थी और सुबह से लेके सुबह तीन बजे से लेकर वो रात के ग्यारह बजे तक लगातार काम करता था और खेलने के लिए भी उसको बिल्कुल भी समय नहीं मिलता था, इसलिए वो थक जाता और सात बजते ही उसको नींद आने लगती और वो बेचारा नींद में ही काम करता रहता। नींद में ही मेजें साफ करता, पानी भरता, जूठे बर्तन उठाता। शाम को उसे जल्दी खाना इसलिए नहीं देते कि वह जल्दी सो न जाए। दस साल का बच्चा काम खत्म होने पर उसे कुछ होश ही नहीं रहता, किसी कोने में लुढ़क कर सो जाता। किसी को इस बात की चिंता नहीं कि उसने कुछ खाया या नहीं। सुबह चार बजते ही मालिक फिर लात मारकर जगा देता, फिर वही काम, गालियाँ और लात घुसे। मतलब एक छोटा सा बच्चा था, सारा दिन काम करते करते थक जाता और जब थक जाता तो उसको खाने पीने का होश भी नहीं रहता और जहाँ भी जगह मिलती वहाँ पे सो जाता और उसे कुछ खाया या नहीं खाया इस बात की किसी को कोई फिक्र नहीं थी, क्योंकि मालिक को तो केवल काम से मतलब था। और सुबह चार बजते ही फिर वही मालिक की गालियाँ और लात घुसे मारकर उसको जगा दिया जाता। ओह, वह क्यों घर छोड़कर चला आया? माँ का प्यारा सोना छोटू क्यों बन गया? यह तो उसके खेलने, खाने और पढ़ने के दिन थे। फिर उसने सोचा, छोटू ने सोचा, ओह कि क्यों मैंने अपनी माँ का घर छोड़ा, क्यों मैं माँ का सोना जो था, सोना बेटा जो था वो छोटू बन गया। यह तो उसके खेलने के और खाने के और पढ़ने के दिन थे जो मैंने बर्बाद कर दिए।
रोज की तरह आज भी छोटू ट्रे में जूठे गिलास लिए धोने जा रहा था कि सामने सड़क पर कुछ बच्चे गेंद खेल रहे थे। छोटू खेल में खो गया। रोज की तरह जैसे ही छोटू ट्रे में जूठे गिलास धोने के लिए लेके जा रहा था तो उसने सामने देखा कि कुछ बच्चे गेंद से खेल रहे हैं। छोटू भी उनके खेल में मगन हो गया, मतलब उसमें खो गया। तभी ढाबे के मालिक का भयानक चेहरा सामने दिखाई दिया। भयानक क्या होता है? डरावना जो चेहरा था मालिक का उसको दिखाई दिया। डर के मारे छोटू के हाथ से ट्रे जो थी वो छूट गई और छन से गिलास जो थे वो सारे के सारे गिलास टूट गए। मालिक ने डंडा उठाया और छोटू की ओर झपका। मतलब मालिक ने डंडा उठाया और छोटू की ओर दौड़ा। सोहना एक ही झटके में उठ खड़ा हुआ। नहीं, वह ऐसे राक्षसों की मार खाने के लिए पैदा नहीं हुआ नहीं हुआ है। नहीं, अब वह छोटू नहीं रहेगा, वह अपने घर जाएगा। अब सोहना ने क्या किया, मन में सोचा कि वह ऐसे राक्षसों की मार खाने के लिए उसका जन्म नहीं हुआ है, इसलिए वो अब छोटू नहीं रहेगा, वह वापस अपने घर चला जाएगा। स्कूल में पढ़ेगा और बड़ा होकर अपना जीवन स्वयं संवारेगा। छोटू छूटे हुए तीर की तरह सड़क पर पहुंच गया। से तीर छूटता है कमान से, तो वैसे ही सोहना जो था इस राक्षस से छूटकर सड़क पर पहुंच गया। ढाबे का मालिक दुकान पर खड़ा देखता ही रह गया। सोहना के छोटे छोटे पैर तेजी से उठ रहे थे, मतलब वह तेजी से भाग रहा था। उसकी आंखों में उसका गांव और उसका सपना तैर रहा था। क्या था उसकी आंखों में कि वो अपने गांव जाएगा और उसका सपना क्या था कि वो अच्छा बच्चा बनेगा और पढ़ेगा लिखेगा और अपना भविष्य सुधारेगा। तो ये थी सोहना की कहानी कि किस प्रकार उसने अपनी ज़िंदगी में गलत कदम उठाया बिना सोचे समझे और इसने दुख झेले और अंत में अच्छी सोच उसके दिमाग में आई और फिर वह अपने गांव लौट आया। तो अब इसका बुक वर्क करेंगे हम। अभ्यास है, प्रश्न नंबर वन है, सही उत्तर की पहचान करनी है। ढाबे के मालिक की आवाज़ कैसी थी? कैसी थी ढाबे के मालिक की आवाज़? रोबदार थी, क्रोध भरी थी, कड़कदार थी या इनमें से कोई नहीं? कैसी आवाज़ थी उसकी? कड़कदार थी, इसलिए सेकंड पे टिक करोगे। नेक्स्ट है, छोटू का असली नाम क्या था? सोहना, मोहना, कोबरा या सोहना? क्या सोहन? तो क्या नाम था उसका? सोहना। नेक्स्ट है, सोहना कौन सी कक्षा में पढ़ता था? पांचवी में, आठवीं में, सातवीं में या चौथी में? तो वो पांचवी कक्षा में पढ़ता था, इसलिए फर्स्ट पे टिक करोगे। नेक्स्ट है, ढाबा मालिक क्या उठाकर छोटू पर झपटा? क्या उठाया था उसने? चमचा, डंडा, बेंत या सरिया? तो इसका आंसर है सेकंड वाला, डंडा उठाकर उसकी ओर झपटा था, इसलिए सेकंड पे टिक करोगे। अब है फिलिंग द ब्लैंक्स, ये बॉक्स में से ढूंढकर आपने ये होमवर्क करना है। एक बार मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ।
जैसे दो महीने पहले छोटू का नाम था, क्या था? सोहना। सेकंड है, छोटू सुबह शाम घर के छोटे मोटे काम में क्या करता था? क्या बंटाता था? हाथ बंटाता था। नेक्स्ट है, सोहना के डैश को चोट लगी। किसको चोट लगी? बाल मन को चोट लगी। नंबर फोर है, सामने सड़क पर कुछ बच्चे गेंद खेल रहे थे। सड़क पर कुछ बच्चे खेल रहे थे। क्या खेल रहे थे? गेंद खेल रहे थे। नंबर फाइव है, सुबह चार बजते ही मालिक किसको लात मारता? छोटू को। छोटू को लात मारकर कर देता, क्या करता? उसको जगा देता था। नंबर सिक्स है, डर के कारण छोटू के हाथ से क्या छूट गई? ट्रे छूट गई। और छन से क्या टूट गए? गिलास टूट गए। ये है फिलिंग द ब्लैंक, ये आपने कंप्लीट करने हैं। अब है पाठ के अनुसार सही मिलान कीजिए। सोहना छूटे हुए तीर की तरह, सेकंड से टिक मिला मैच करोगे, सड़क पर पहुंच गया। फिर है सोहना गांव के बच्चों के साथ ही क्या करता था? नंबर फाइव से मैच करोगे, स्कूल जाता। सोना गांव के बच्चों के साथ ही स्कूल जाता। नंबर थर्ड है सोहना घर पर, फ़र्स्ट से मैच करोगे, दोरी गाय के बछड़े को सहलाता। नंबर फोर है सोना किसी कोने में लुढ़क कर, नंबर थर्ड से मैच करोगे, सो गया। नंबर फाइव है सोहना की आंखों में उसका गांव और नंबर फोर से मैच करोगे, उसका सपना तैर रहा था। नेक्स्ट है निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखो। नंबर वन सुबह, सुबह का विलोम क्या होता है? शाम। मालिक का विलोम शब्द है नौकर। टूटना का विलोम शब्द है जोड़ना। दिन का विलोम है रात। प्यार का विलोम शब्द है घृणा या नफरत। गांव का विलोम शब्द है शहर। नेक्स्ट है कड़क में दार शब्द जोड़कर कड़कदार शब्द बना है। इसी प्रकार निम्न शब्दों में दार जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। जैसे ये होमवर्क है आपका, जैसे कड़क में दार जोड़ने से क्या बना? कड़कदार। तो कड़कदार का अर्थ क्या हुआ? तेज। हवा प्लस दार, हवादार। तो हवादार क्या होता है? जो बिल्कुल ओपन हो, खुला हो, हॉल जिसमें अच्छी हवा प्रवेश करती है। नेक्स्ट है दुकानदार। दुकानदार क्या होता है? सामान बेचता है जो दुकान में बैठकर। नेक्स्ट इज्जतदार। इज्जतदार क्या होता है? जो जिसकी बहुत इज्जत होती है, जो सम्मानित होता है, सम्मानित व्यक्ति। नेक्स्ट है चौकीदार। तो चौकीदार कौन होता है? जो पहरा देता है उसे पहरेदार या चौकीदार कहा जाता है। नेक्स्ट है मज़ेदार। तो मज़ेदार क्या होता है? जिससे अच्छा लगे, आनंद आए, तो आनंद से भरा। मालदार, जिसमें बहुत माल हो, मतलब बहुत कीमती हो।
चमकदार, जिसमें बहुत चमक होती है मतलब चमकीला। धारदार, जो तेज धारा वाला होता है। तो ये आपका चैप्टर नंबर सिक्स। इस पाठ से यह सीख मिलती है कि बच्चों को क्रोध नहीं करना चाहिए। अगर बड़े उन्हें डांटते भी हैं तो उन्हें एक बात ये सोचना चाहिए कि बड़े हमें अपनी, हमारी भलाई के लिए डांट रही है, इसलिए क्रोध की बजाय बड़ों का कहना मानकर आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए।